गाइस प्रोग्राम में चलो गाइस आईसीआर का जो अभी हाल ही में एग्जाम होना है, ठीक है, चार और पाँच तारीख में, तो उसके लिए कुछ इंपॉर्टेंट, जैसा पिछले शिफ्ट में हमने देखा कि वहाँ पर बहुत सारे आपको क्वेश्चन देखने के मिल रहे हैं वर्ल्ड हिस्ट्री से, ठीक, वर्ल्ड हिस्ट्री से जो प्रश्न करने हैं हमको वो आज हम करने हैं, क्योंकि यहाँ पे देखिए बहुत सारे प्रश्न आपके एग्जाम में वर्ल्ड हिस्ट्री से फंस रहे हैं। तो चलिए देख लेते हैं पहला प्रश्न। तो कहते हैं कि जो पुनर्जागरण है इसका आरंभ कहाँ हुआ था, पुनर्जागरण का आरंभ कहाँ हुआ था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इटली। याद रखेंगे पुनर्जागरण का जो आरंभ हुआ था वो इटली में हुआ था, तो इसका राइट आंसर आपका बी हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए अब वर्ल्ड ज्योग्राफी से या फिर वर्ल्ड हिस्ट्री से अगर क्वेश्चन आते हैं तो थोड़ा टफ पड़ जाते हैं, ठीक है, इसीलिए लोग कह रहे हैं कि पेपर हार्ड है, वाकई में पेपर तो हार्ड है ही है। फिर अगला क्वेश्चन देखेंगे, तो यहाँ पे जितने भी हम expected Question हो सकते हैं वर्ल्ड जो हिस्ट्री के वो आप देख लेंगे, ठीक है। तो कहते हैं मोनालिसा किसकी कृति है, अब ये देखिए विश्व की सबसे बेहतरीन अपने पेंटिंग्स में तो एक मानी जाती है, तो किसकी ही हो जाएगी, लियोनार्डो दा विंची। किसकी, लियोनार्डो दा विंची की है ये मोनालिसा। क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे, अगले में कहते हैं यहाँ पर कि जो डिवाइन कॉमेडी है, ठीक है, ये भी क्वेश्चन कई बार पूछा गया, जो डिवाइन कॉमेडी नामक काव्य, ठीक है, किसने लिखा है, ठीक है, किसने लिखा है, एक डिवाइन कॉमेडी नामक एक काव्य है या पोएट्री जिसे कह सकते हैं, ये किसके द्वारा लिखा गया है, तो याद रखेंगे ये जो आपका राइट आंसर होगा यहाँ पर वो हो जाएगा दांते। किसके द्वारा, दांते के द्वारा डिवाइन कॉमेडी को लिखा गया है। क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे, अगले में कहते हैं कि जो आपका प्रोटेस्टेंट धर्म सुधार आंदोलन है ना, इसकी शुरुआत किसके नेतृत्व में हुई थी। अभी देखिएगा प्रोटेस्टेंट धर्म सुधार आंदोलन की जो शुरुआत हुई थी वो किसके नेतृत्व में हुई थी, तो याद रखेंगे इसका आपका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो हो जाएगा मार्टिन लूथर। कौन, मार्टिन लूथर के समय में हुई थी। बहुत सारे प्रश्न ऐसे पूछे गए जैसे मेजिनी के संदर्भ में कुछ पॉइंट दिए थे, ठीक है, इस तरीके से यहाँ पर आपको लेनिन के बारे में प्रश्न पूछे गए हैं, तो ये सारे इंपॉर्टेंट है आपके लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, तो अगले क्वेश्चन की बात कर लीजिए, कहते हैं कि भारत की खोज सर्वप्रथम किस यूरोपीय यात्री ने की, तो बहुत आसान है, हो सकता है आपके एग्जाम में आ जाए, कट इजी वाले प्रश्नों की इजी तो क्वेश्चन तो इजी आ ही रहे हैं, तो वास्को डिगामा इसका राइट आंसर हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर डी ये बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, तो कहते हैं कि जो वास्को डिगामा है ना, ये कहाँ का निवासी था। अब निवासी पूछा जाएगा इसलिए क्योंकि देखिए अगर आप कंपटीशन जरूरी है तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा यहाँ पे पुर्तगाल। क्यों जरूरी है, क्योंकि ये यहाँ पे वर्ल्ड हिस्ट्री में आता है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखें, तो कहते हैं यहाँ पे कोलंबस कहाँ का निवासी, जो कोलंबस है जिसको क्रिस्टोफर कोलंबस के नाम से जाना जाता है, ये कहाँ के निवासी थे, जिन्होंने अमेरिका की खोज करी थी, तो याद रखेंगे ये हो जाएंगे इटली, कहाँ, इटली के निवासी थे, ठीक है। चलिए इसका राइट आंसर हो गया आपका बी वाला। अगला क्वेश्चन देख लेंगे, कहते हैं अमेरिका की खोज किसने करी थी, तो अभी तो हमने बात की अमेरिका की खोज किसने करी थी, वो करी थी यहाँ पे आपके कोलंबस ने। टोटल यहाँ पे पचास परसेंट करने वाले हैं वर्ल्ड हिस्ट्री के, तो कठिन भी आएंगे इजी भी आएंगे, तो सारा देख के चलेगा। तो अगला क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पर, तो कहते हैं कि जो अमेरिका का नामकरण हुआ है ना, अमेरिका का जो नामकरण है नोमेनक्लेचर ऑफ अमेरिका, यह किसके नाम पर किया गया। देखिए कितना अच्छा प्रश्न है, तो याद रखेंगे इसका जो राइट आंसर होगा आपका वो हो जाएगा यहाँ पे अमेरिगी वेस्पुसी के नाम पे। किस पे, अमेरिकी वेस्पुसी। अब देखिए यहाँ पे अमेरिकी में यहाँ पे अमेरिका का साउंड आ रहा है, इसीलिए यहाँ पे इसका नाम इसी के नाम पर रखा गया अमेरिका का नाम। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं कि सर्वप्रथम किसने संपूर्ण विश्व का चक्कर लगाया था? ठीक है, संपूर्ण विश्व का चक्कर लगाने वाले यहाँ पे व्यक्ति कौन हो जाएंगे? तो याद रखेंगे ये हो जाएंगे यहाँ पे मैगलन। मैगलन जो है इन्होंने क्या किया था, संपूर्ण विश्व का चक्कर लगाया था सबसे पहले। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, अगला क्वेश्चन देखिए कई बार पूछा गया है, इंपॉर्टेंट है। तो सौ वर्षीय युद्ध जो है ये किन दो देशों के बीच हुआ था? ठीक है, सौ वर्षीय तो कहा जाता है सौ वर्ष तक युद्ध चला था, तो इंग्लैंड और फ्रांस। क्या इंग्लैंड और फ्रांस के बीच में सौ वर्षीय युद्ध हुआ था, याद रखेंगे, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, अगला क्वेश्चन कहता है कि वास्को डी गामा भारत जो है कब पहुंचा था? तो याद रखेंगे कब पहुंचा था वास्को डी गामा भारत, ये हो जाएगा आपका चौदह सौ अट्ठानवे। चौदह सौ अट्ठानवे में भारत पहुंचा था और ये कहाँ पहुंचा था ये अगला ही प्रश्न है, तो याद रखेंगे ये पहुंचे थे कहाँ, कालीकट में। कहाँ? केरला का एक स्थान है कालीकट, याद रखेंगे वहीं पे सबसे पहले पहुंचे थे, पुर्तगाली थे। अगला क्वेश्चन देखिए तो कहते हैं कोलंबस ने अमेरिका की खोज कब करी थी? कोलंबस के द्वारा अमेरिका की जो खोज करी गई वो करी गई चौदह सौ बानवे में। कब? चौदह सौ बानवे, इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये यहाँ पे अमेरिका की खोज करी गई थी कोलंबस के द्वारा। अगला क्वेश्चन देखिए अच्छा है, तो कहते हैं कि बोस्टन टी पार्टी की घटना कब हुई थी? ठीक है, ये देखिए ये प्रश्न अच्छा है। तो बोस्टन टी पार्टी की जो घटना हुई थी वह कब हुई थी? याद रखेंगे सोलह दिसंबर सत्रह सौ तिहत्तर में। कब? सोलह दिसंबर सत्रह सौ तिहत्तर। क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे। अगले में कहते हैं जो बोस्टन टी पार्टी की घटना है इसके नायक कौन थे, यानी कि इसके जो नायक हैं वो कौन से थे? तो याद रखेंगे ये आपके हो जाएंगे सैमुअल एडम्स। कौन? सैमुअल एडम्स के द्वारा यहाँ पर बोस्टन टी पार्टी की घटना हुई थी, याद रखेंगे। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल यहाँ पर आपका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगले की बात कर लेंगे तो कहते हैं कि अमेरिका स्वतंत्रता की घोषणा कब करी थी? अमेरिका ने जो स्वतंत्रता की घोषणा कब करी थी? याद रखेंगे ये प्रश्न कई बार पूछा गया था, चार जुलाई सत्रह सौ छिहत्तर में। कब आज़ाद हुआ था? चार जुलाई सत्रह सौ छिहत्तर में अमेरिका ने स्वतंत्रता की घोषणा करी थी। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं कि जो पेरिस संधि है ना, पेरिस संधि ये कब स्वीकार किया गया था? ठीक है, ब्रिटेन पेरिस संधि द्वारा ब्रिटेन ने अमेरिका की स्वतंत्रता, क्योंकि ब्रिटेन ने अमेरिका पे भी राज किया, तो पेरिस संधि जो ट्रीटी ऑफ पेरिस है ना, ब्रिटेन ने अमेरिका की स्वतंत्रता को कब स्वीकार किया? सत्रह सौ तिरासी में। कब? सत्रह सौ तिरासी में इसने इसको स्वीकार किया था। और अभी जो हमने इससे पहले बताया था कि जो इंडिपेंडेंस डे मनाया गया था वो कब मनाया गया था? सत्रह सौ छिहत्तर में। क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे, अमेरिका से रिलेटेड प्रश्न इंपॉर्टेंट है। तो कहते हैं कि अमेरिका का जो नया संविधान है, जो यूएस कॉन्स्टिट्यूशन है, ये कब लागू हुआ था? तो लागू हुआ था सत्रह सौ नवासी। कब? ये प्रश्न बन जाता है, तो सत्रह सौ नवासी में ये लागू हुआ था। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं कि जो अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम है ना, इसके मूल नायक कौन थे? अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम के जो नायक हैं, जैसे अपने यहाँ क्या माने जाते हैं, बहुत सारे हैं, तो उसी तरीके से वहाँ के जो जॉर्ज वाशिंगटन है ना, ये स्वतंत्रता संग्राम के नायक माने जाते हैं, हीरो माने जाते हैं, याद रखेंगे। इसका राइट आंसर होगा आपका डी वाला, जॉर्ज वाशिंगटन। क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे, अगले प्रश्न की बात कर लीजिए तो कहते हैं कि जो फ्रांसीसी क्रांति है ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो जो आपका फ्रेंच रिवोल्यूशन है, फ्रांसीसी क्रांति, ये कब मानी जाती है? ये सत्रह सौ नवासी में। कब? सत्रह सौ नवासी में ही आपकी फ्रेंच रिवोल्यूशन या फिर फ्रांसीसी क्रांति माना जाता है। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं बहुत अच्छे प्रश्न है कि फ्रांस की क्रांति किसके शासनकाल में हुई थी? फ्रांसीसी क्रांति जो है वो किसके शासनकाल में हुई थी? तो याद रखेंगे लुई सोलहवें। कौन? उस समय जो थे वो लुई सोलहवें थे और इन्हीं के समय में जो आ, फ्रांस है उसकी क्रांति हुई थी। ऑप्शन नंबर इसका बी सही होगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, अगला प्रश्न तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो कहते हैं यहाँ कि मैं ही राज्य हूँ, ठीक है, मैं ही राज्य हूँ या कथन किसने कहा था? देखिएगा तो क्वेश्चन नंबर तेईस का राइट आंसर क्या होगा वो जल्दी से देखें तो इसका राइट आंसर होगा लुई चौदहवां। क्या? लुई चौदहवें ने कहा था कि मैं ही राज्य हूँ, ये कथन है बहुत फेमस है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर चौबीस देखिए तो कहते हैं यहाँ पे कि वर्साय के शीश महल का निर्माण किसने कराया था? ठीक है, जो वर्साय का शीश महल है इसका निर्माण किसके द्वारा कराया गया था? तो याद रखेंगे ये आपके हो जाएंगे लुई उन्नीसवें। किसके द्वारा? लुई उन्नीसवें के द्वारा वर्साय के शीश महल का निर्माण कराया गया था। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं जो शक्ति पृथक्करण सिद्धांत है, बेसिकली यहाँ पे जो सेपरेशन ऑफ पावर थ्योरी है ये किसने दिया था? किसका सेपरेशन ऑफ पावर थ्योरी ये किसके द्वारा दी गई थी? तो 25 का राइट आंसर होगा आपका वो हो जाएगा यहाँ पर मॉन्टेस्क्यू के द्वारा। किसके द्वारा? मॉन्टेस्क्यू के द्वारा यहाँ पर सेपरेशन ऑफ पावर थ्योरी का सिद्धांत दिया गया था, याद रखेंगे। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही होगा। क्वेश्चन नंबर अगले देखें, अगले प्रश्न की बात कर लीजिए तो कहते हैं कि सामाजिक संविदा है, ठीक है, द सोशल कॉन्ट्रैक्ट नामक पुस्तक किसने लिखी है? ठीक है, सामाजिक संविदा या सोशल कॉन्ट्रैक्ट नामक पुस्तक जो लिखी गई है किसके द्वारा? रूसो के द्वारा लिखी गई है। रूसो बहुत ही फेमस व्यक्ति, इनसे प्रश्न आने की संभावना ज़्यादा है, तो रूसो इसका राइट आंसर हो जाएगा। इनकी बुक का नाम है सामाजिक संविदा। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो ये तो युद्ध बहुत ही फेमस है जिसका नाम है वाटरलू का युद्ध, ठीक है, बैटल ऑफ वाटरलू या युद्ध याद रखेंगे कब हुआ था? ये हुआ था 1815 में। इसके बारे में आगे चलकर डिटेल जानेंगे तो 1815 होगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए कहते हैं जो फ्रांस है इसमें जुलाई क्रांति कब हुई थी? फ्रेंच जुलाई रिवोल्यूशन कब हुआ था? ठीक है, वो तो सत्रह सौ नवासी में हुआ था जो फ्रांस क्रांति हुई थी। अब यहाँ पे जुलाई में जो रिवोल्यूशन हुआ उसको कब कहा जाता है? 1830 में। कब? 1830 इसको कहा जाता है, याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर अगला देख लीजिए तो कहते हैं कि इंग्लैंड में गृह गृह युद्ध है या जो इंग्लिश सिविल वार है किसके शासनकाल में प्रारंभ होता है? इंग्लैंड की बात कर रहे हैं, जो गृह युद्ध है, जो इंग्लिश सिविल वार है, यह चार्ल्स प्रथम के समय स्टार्ट हुआ था। कब? चार्ल्स प्रथम के समय यह स्टार्ट हो गया था। ऑप्शन नंबर अगर अगला देखें तो कहते हैं कि गौरवपूर्ण क्रांति जो आपका एक तरीके से ब्लडलेस रिवोल्यूशन है वो कहाँ की थी? ठीक है, गौरवपूर्ण क्रांति या जो ब्लडलेस रिवोल्यूशन है वह कहाँ की है? वह याद रखेंगे इंग्लैंड में उत्पन्न हुई थी यह क्रांति, इंग्लैंड इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं कि जो इंग्लैंड की गौरवपूर्ण क्रांति थी, जो ग्लोरियस रिवोल्यूशन है, ठीक है, ग्लोरियस रिवोल्यूशन, ठीक है, याद रखेंगे इसका जो राइट आंसर होगा आपके लिए वो क्या हो जाएगा इकतीस में, वो होगा जेम्स द्वितीय। किसके समय हुई थी यह? जेम्स द्वितीय के समय हुई थी, याद रखेंगे। आपका राइट आंसर होगा बी ऑप्शन नंबर। अगला देखेंगे यहाँ पर, अगले क्वेश्चन की बात कर लीजिए तो कहते हैं कि इंग्लैंड की संसद ने बिल ऑफ राइट्स कब पारित किया था। ठीक है, इंग्लैंड के संसद के द्वारा बिल ऑफ राइट्स जब पारित किया गया तो वो समय कौन सा था? सोलह सौ नवासी। कब? सोलह सौ नवासी में इंग्लैंड ने बिल ऑफ राइट्स यानी कि यूएस बिल ऑफ राइट्स को पारित किया था। याद रखेंगे ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है। क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे तो कहते हैं यहाँ पे र और रक्त और लौ की नीति जो है वह किसके द्वारा अपनाई गई थी, किससे संबंधित है बेसिकली। अगर यहाँ पे हम भारतीय हिस्ट्री की बात करते हैं तो यहाँ पे जो बलबन थे उन्होंने रक्त और लौह की नीति अपनाई थी, लेकिन अगर वर्ल्ड हिस्ट्री की बात करें तो यहाँ पर ये संबंधित होंगे बिस्मार्क से। किससे? बिस्मार्क से ये संबंधित होगी रक्त और लौह की नीति। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे। अगले में कहते हैं जो यंग इटली है ना, ठीक है, यंग इटली नामक संगठन किसने बनाया था, इस पे प्रश्न पूछा गया था। वो अलग बात है, थोड़ा सा डीप में पूछा गया था कि मतलब इस जगह आपके इसका राइट आंसर जो मैजिनी है, मैजिनी के बारे में दो क्वेश्चन दिए गए थे। ठीक है, तो यंग इटली के जो संगठन या फिर इसके संस्थापक कौन है, मैजिनी हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पे अगला देख लेंगे हम। तो अगले में कहते हैं कि जो लाल कुर्ती है ना, लाल कुर्ती नामक सेना का गठन किसने किया था। ठीक, लाल कुर्ती सेना नामक गठन किसके द्वारा किया गया था, तो ये हो जाएंगे गैरीबाल्डी। ठीक है, गैरीबाल्डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर अभी आपका बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं इटली का जो तलवार है ना, शॉर्ट्स ऑफ इटली किसे कहा जाता है। इटली का जो तलवार है वो किसे कहा जाता है, इटली शॉर्ट्स ऑफ इटली किसे कहा जाता है, तो वो हो जाएंगे गैरीबाल्डी। किसको? गैरीबाल्डी को कहा जाता है इटली का तलवार। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर बिल्कुल आपके लिए सही हो जाएगा। तो ये आपका हो गया ए नंबर। क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे तो कहते हैं कि इटली के एकीकरण का जनक यानी कि father of unification of Italy किसे कहा जाता है। ठीक है, इटली आ, इटली का एकीकरण का जनक, इटली के एकीकरण के जनक के नाम से किसे जानते हैं, वो हो जाएंगे मेजिनी। कौन? मेजिनी इसके राइट आंसर होंगे, याद रखेंगे। प्रश्न संख्या अगला देखिए तो कहते हैं इटली के एकीकरण का पैगंबर किसे कहा जाता है। ठीक है, प्रॉफिट ऑफ इंटीग्रेशन। ठीक है, क्या होगा, इटली के एकीकरण का पैगंबर किसे कहा जाता है, तो ये आपका राइट आंसर होगा मैजिनी। कौन? मैजिनी इसके राइट आंसर हो जाएगा। ये क्या है, इटली का पैगंबर कहा जाता है इनको। क्वेश्चन नंबर अगला देखें। अगले प्रश्न में देख लीजिए तो कहते हैं कि जो प्रथम विश्व युद्ध है ना, इसकी शुरुआत कब हुई थी। प्रथम विश्व युद्ध की जो शुरुआत हुई थी सभी को पता होना चाहिए, उन्नीस सौ चौदह में हुआ था। उन्नीस सौ चौदह में प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत हुई थी। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं जो प्रथम विश्व युद्ध है ना, उसके दौरान जो धुरी राष्ट्रों का नेतृत्व था वो किसने किया था। ठीक है, इसमें जैसे राष्ट्र बटे हुए थे, दो ग्रुप बने हुए थे, तो जो धुरी राष्ट्र है ना उसमें नेतृत्व किया था जर्मनी ने। किसने? तानाशाह का साथ जो जगह थी जर्मनी ने किया था धुरी राष्ट्रों का नेतृत्व। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे। अगले में क्या विश्व युद्ध के बाद वर्साय की संधि या ट्रीटी ऑफ वर्साइल्स कब हुई थी। ठीक है, प्रथम विश्व युद्ध के बाद जो वर्साय की संधि है वह कब हुई थी? याद रखेंगे 1919 में। कब? 1919 में इस संधि को किया गया था। आपका राइट आंसर होगा बी। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं कि यहाँ पे रूसी साम्राज्य को राष्ट्रों का कारागार, ठीक है, रूसी साम्राज्य को राष्ट्रों का कारागार, प्रिजन ऑफ नेशंस किसे कहा जाता है, किसने कहा था रूसी साम्राज्य को? तो याद रखेंगे इसका राइट आंसर हो जाएगा लेनिन। किसने? लेनिन ने कहा था, ठीक है, याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर अगला देखें तो कहते हैं रूसी क्रांति। अब रशिया क्रांति की बात कर लेते हैं तो रशियन रिवोल्यूशन जब हुआ था वो हुआ था कब? वो हुआ था 1917 में। याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है ये भी। तो 1917 में रूसी क्रांति या फिर रशियन रिवोल्यूशन के नाम से जानते हैं। क्वेश्चन नंबर अगला देखें तो कहते हैं किस क्रांति को अक्टूबर क्रांति के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, किस क्रांति को अक्टूबर क्रांति के नाम से जाना जाता है? तो याद रखेंगे आपको हो जाएगा रसिया क्रांति। इसको रूस की क्रांति को हम अक्टूबर की क्रांति के नाम से भी जानते हैं। ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल सही होगा। क्वेश्चन नंबर अगर अगला देखें दोस्तों तो अगले में कहते हैं कि रूसी क्रांति के दौरान चेका का गठन, यानी कि चेका का गठन, चेका फॉर्मेशन किसने किया था? रूसी क्रांति के गठन के दौरान चेका फॉर्मेशन किया गया था लेनिन के द्वारा। किसके द्वारा? लेनिन के द्वारा चेका फॉर्मेशन किया गया था। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखें तो कहते हैं कि किसने रूस में लाल सेना यानी कि रेड आर्मी का गठन किया था, ठीक है, रेड आर्मी का गठन किसने किया था? रूस की बात कर रहे हैं तो ये हो जाएंगे ट्रॉट्स्की। किसके द्वारा? ट्रॉट्स्की के द्वारा यहाँ पर लाल सेना या फिर रेड आर्मी का गठन किया गया था। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे इसका बिल्कुल ए होगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं द्वितीय विश्व युद्ध का आरंभ कब हुआ था? प्रथम तो हमने देखा 1914 में था। अब अगर हम द्वितीय की बात कर लेते हैं तो यह प्रारंभ कब हुआ था? तो याद रखेंगे सैंतालीस का राइट आंसर है आपका उन्नीस सौ उनतालीस। कब? उन्नीस सौ उनतालीस होगा, नहीं ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर आपके लिए बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखें तो कहते हैं कि द्वितीय विश्व युद्ध की समाप्ति कब हुई थी, ठीक है, जब द्वितीय विश्व युद्ध चालू भी हुआ तो ख़त्म भी होगा तो वो हुआ था उन्नीस सौ तिरालीस में। कब? उन्नीस सौ तिरालीस इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये द्वितीय विश्व युद्ध की समाप्ति इस दिन हुई थी। ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर अगर अगला देखें तो कहते हैं यहाँ पर कि जापान में अमेरिका के पर्ल हार्बर यानी कि नौसैनिक अड्डा का पर आ, कब आक्रमण किया गया था? कि जापान में जो अमेरिका का पर्ल हार्बर है, नौसैनिक अड्डा है, उस पर आक्रमण जब किया गया वह डेट थी उन्नीस सौ इकतालीस। कब? उन्नीस सौ इकतालीस में इसको आक्रमण किया गया था। क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे। अगला क्वेश्चन थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे यूएसए ने जापान के दो शहर हिरोशिमा और नागासाकी पर परमाणु बम गिराया था। तो यह गिराया कब था? 1945 में। याद रखेंगे एक का नाम था यहाँ पे लिटिल बॉय, एक का नाम था फैंटम। याद रखेंगे दो परमाणु बम थे इस नाम के जिनको हिरोशिमा और नागासाकी के ऊपर गिराया गया था। तो ये अमेरिका के द्वारा किया गया था जापान के ऊपर। तो याद रखेंगे ये आपके थे पचास क्वेश्चन world history के जो आपके एग्जाम में पूछे जाने के चांसेस ज़्यादा हैं। पचास में से आप अगर अपना स्कोर बताना चाहें तो बता सकते हैं। उम्मीद है आपको इसमें हेल्प ज़रूर मिलेगी आपके आने वाले एग्जाम में। मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you so much.